नमस्ते बागवान भाइयों, स्वागत है आपका apple farming Maharashtra YouTube channel में। और मैं आपका मित्र शेख फिरोज़ और आज के लिए आपका जो वीडियो लाया हूँ ये है ड्रैगन फ्रूट। हमने इस प्लांट को लगभग एक साल पहले प्लांट किया था। अभी बारह महीने हो चुके हैं लगभग इसे अभी, या उससे भी कम हुए होंगे। अभी मुझे तो लगता है थोड़े कम ही हुए, आठ या नौ महीने हुए शायद। तो देखिए बागवान भाइयों, मैंने कुछ डेमो के लिए लगवाए थे कुछ प्लांट। तो आज हम बात करेंगे dragon fruit farming के बारे में। तो जो भी बागवान भाई मेरे इस यूट्यूब चैनल पे नए हैं, वो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर अवश्य करें। जैसे आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल पे सेब की खेती कैसे की जाती है, ड्रैगन फ्रूट की खेती, मैंगो फार्मिंग जैसे आम की खेती हो गई, इसके बारे में आपको सभी फ्रूट के बारे में आपको नॉलेज मैं देता रहूँगा, जैसे उसकी मालूमात देता रहूँगा। तो हमने इस पौधों को लगाए थे, देखिए हमने इसे इस तरह से बाम्बू का स्ट्रक्चर लगा कर ही किया है, जैसे क्योंकि इसे सहारा देना पड़ता है एंगल तार या फिर पोल, सीमेंट पोल का भी। सीमेंट, ज़्यादातर सीमेंट पोल पर ही इसकी खेती की जाती है ड्रैगन फ्रूट की। और मैंने इसे नौ महीने पहले ही प्लांटेशन किया था और नौ महीने के बाद में ही देखिए इसमें कितने अच्छे बर्ड्स निकल आए। देखिए इस तरह से, ये देखिए किसान साथियों, इस तरह से इसमें बर्ड्स आए हुए हैं। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से कितना अच्छे से बर्ड आया हुआ है। ये फ्रूट बर्ड है। ये देखिए, ये देखिए फ्लावर बर्ड, ये देखिए आप ये जो देख रहे हैं, ये पौधा कितना छोटा है देख लीजिए आप। पौधे की लगभग उम्र ही नौ या दस महीने की उम्र है इस पौधे की। तो इस पर कितने अच्छे अभी देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच फ्रूट लग जाएंगे यहाँ पर मिनिमम, और भी लगेंगे। अभी जैसे कंटिन्यू चलता है, जैसे ये, ये फ्लावर अभी निकले हैं, इसके बाद में ये फ्रूट अभी थोड़े बड़े हो जाएंगे तो और भी यहाँ से, यहाँ से भी और फ्रूट बर्ड निकलेंगे। तो ऐसी होती है ड्रैगन फ्रूट की फार्मिंग। और इस तरह से इसमें देखिए, इस तरह से इसमें फ्रूट लगता है। ये शुरू में है अभी, इसके आगे का अपडेट मैं आपको बताता रहूँगा। तो <clears throat> ऐसे ही नई जानकारी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले, ऊपर दिया गया हुआ बेल आइकन भी दबा दे। जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा, आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो मिलते हैं किसान साथियों अगले वीडियो में। एक नए फ्रूट के बारे में बात करके करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।